तो राज्यसभा चुनाव को लेकर प्रदेश की सियासत गरमाई हुई है, जहां bjp और congress दोनों अपने विधायकों की बाड़ेबंदी कर रणनीति बनाने में जुटी हैं। तो वहीं अब सीपीएम के रुख ने भी राज्यसभा चुनाव को रोचक बना दिया है। सीपीएम ने अब दोनों ही पार्टियों को समर्थन नहीं दिया है। माना जा रहा है कि माकपा के दो विधायक congress को ही समर्थन करेंगे। वहीं राज्यसभा चुनाव को लेकर प्रदेश की सीपीएम इकाई के सचिव मंडल की बैठक हुई। बैठक में तय किया गया कि राज्यसभा चुनाव में किस पार्टी के पक्ष में मतदान किया जाएगा, इस पर निर्णय 19 जून को किया जाएगा। कामरेड अमराराम ने बताया कि केंद्रीय नेतृत्व के निर्देश पर ही सीपीएम विधायक congress के पक्ष में मतदान करेंगे। आपको बता दें कि प्रदेश में माकपा के बलवान पूनिया और गिरधारी लाल महिया दोनों विधायक विधानसभा में कई मुद्दों पर सरकार के पक्ष में समर्थन कर चुके हैं। वहीं कामरेड अमराराम ने bjp पर जमकर निशाना साधा। अमराराम ने कहा कि bjp धन बल के आधार पर चुनाव जीतना चाहती है। 24 वोट के बावजूद bjp ने दूसरा प्रत्याशी खड़ा किया है। Rajasthan में bjp का विधायकों की खरीद फरोख्त का इरादा है।